अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
सोमवार को रिपब्लिक टीवी के एडिटर इन चीफ अर्णब गोस्वामी की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। अर्णब गोस्वामी ने अपनी याचिका में 2 मई को मुंबई में नई एफआईआर को खारिज करने की मांग की है। अर्णब गोस्वामी की तरफ से वरिष्ठ वकील हरीश साल्वे कोर्ट में पेश हुए। हरीश साल्वे ने दलील पेश करते हुए कहा कि उनके मुवक्किल के खिलाफ दायर की गई एफआईआर पर ठीक से सुनवाई नहीं की गई है। ज्ञात हो कि अर्णब गोस्वामी पर महाराष्ट्र के पालघर मॉब लिंचिंग मामले में कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष soniya gandhi पर टिप्पणी कर उनके खिलाफ मानहानि का केस दर्ज है। अर्णब के खिलाफ देश के कई राज्यों से शिकायत दर्ज की गई है। उनके खिलाफ राजस्थान, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना, मध्य प्रदेश और झारखंड में भी मामले दर्ज हुए हैं। गौरतलब है कि महाराष्ट्र के पालघर जिले में दो साधुओं और उनके ड्राइवर की हत्या के मामले में अपने चैनल पर बहस के दौरान अर्णब गोस्वामी ने soniya gandhi पर कई टिप्पणियां की थी। अर्णब ने 16 अप्रैल को टीवी शो के दौरान आचार्य प्रमोद कृष्णन से कहा था कि अगर देश में किसी पादरी की हत्या हुई होती तो आपकी पार्टी और आपकी पार्टी की रोम से आई हुई इटली वाली soniya gandhi कतई चुप नहीं रहती। अर्णब ने शो के दौरान आगे कहा था कि soniya gandhi तो खुश हैं, वे इटली में रिपोर्ट भेजेंगी कि देखो मैंने जिस देश में सरकार बनाई वहां पर साधुओं को मरवा रही हूं, वहां से soniya gandhi को वाहवाही मिलेगी, लोग कहेंगे कि वाह soniya gandhi ने अच्छा काम किया है। इन लोगों को शर्म आनी चाहिए, क्या उन्हें लगता है कि हिंदू चुप रहेंगे? अर्णब ने डिबेट के दौरान यह भी कहा था कि जाइए और एंटोनिया माइनो पार्टी छोड़ो, यह देश छोड़ो, अगर भारत में रहते हुए सनातन धर्म के खिलाफ हो तो भारत छोड़ो। बता दें कि राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने भी अर्णब गोस्वामी के खिलाफ कार्रवाई की मांग की थी। साथ ही गहलोत ने कहा था कि अर्णब ने soniya gandhi पर जो हमला किया है वह निंदनीय है। सीएम गहलोत ने एडिटर्स गिल्ड से मांग करते हुए कहा था कि रिपब्लिक टीवी के एडिटर इन चीफ अर्णब गोस्वामी के द्वारा soniya gandhi पर की गई टिप्पणी के लिए उन पर कार्रवाई होनी चाहिए। वहीं बता दें कि शीर्ष अदालत ने 24 अप्रैल को अर्णब गोस्वामी की गिरफ्तारी पर 3 हफ्ते की रोक लगाई थी।